दोस्तों, realme ने अपने तीन स्मार्टफोन्स के लिए एक नई अपडेट रिलीज़ करी है और तीनों स्मार्टफोन 5G है। आज के इस वीडियो में इन तीनों ही फ़ोन्स के बारे में देखेंगे कि कौन से फ़ोन में कौन सी अपडेट आई है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि वो डिवाइस कौन सा है। तो Realme X7 5G, Realme Narzo series का Narzo 30 5G और realme 8 सीरीज़ का realme 8 5G, इन तीनों ही फ़ोन्स में 5G फ़ोन्स में आई है अपडेट। तो सबसे पहले देखते हैं कि एक्स में कौन सी अपडेट दी गई है। तो एक्स सेवन में जो अपडेट आई है वो एफ ज़ीरो सिक्स वर्जन होगी, जिसमें जुलाई और अगस्त दोनों महीने के सिक्योरिटी अपडेट आने शुरू हो चुके हैं। मतलब दो महीने पे अपडेट आ रही है, अब कुछ दिन बाद आपको तीन महीने पे एक बार अपडेट मिलेगी। मतलब इस डिवाइस में अब जो है ज़्यादातर अपडेट कम ही मिलेंगे, आपको सिक्योरिटी पैच छोटी सी मिलेगी। और यहाँ पर डिवाइस के परफॉर्मेंस और स्टेबिलिटी को यहाँ पर इंप्रूव किया गया है एक्स सेवन के X seven five G device में। तो अगर आप इन फोन्स के यूज़र हैं तो एफ ज़ीरो सिक्स आपको मिला है कि नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हालांकि अभी ही अपडेट रोल आउट की गई है तो बहुत सारे यूजर्स को नहीं मिले होंगे, कुछ यूजर्स को मिले होंगे, बैचेज वाइज आती है तो थोड़ी डिले हो सकती है। बात करते हैं Realme Narzo 30 5G की। तो Realme Narzo 30 5G में जो अपडेट निकल कर सामने आ रही है वो है android 12 की stable update. जी हाँ दोस्तों, android 12 की stable update रोल आउट की जा रही है एक बार फिर से। और यहाँ पर आपके डिवाइस को ए सिक्सटीन पे होना होगा, android 11 पे है तो तब जाके आपको android 12 की stable update मिलेगी। और वहीं पे बात कर लेते हैं इस stable update की, तो C zero three update version होगी जो कि एक बहुत बड़ा साइज के साथ आपको मिलने वाला है। तो अगर आप android 11 पे हैं और आपका डिवाइस ए सिक्सटीन पे है तो आपको बहुत जल्द ही C zero three stable update देखने को मिलेंगे। हालांकि बग थोड़े बहुत होंगे लेकिन माइनर होंगे जिसे आप बियर कर सकते हैं। तो आपको मिला कि नहीं बताएंगे कमेंट सेक्शन में। आखिरी डिवाइस Realme 8 5G की बात कर लूँ तो Realme 8 5G में यहाँ पर अपडेट जो है वो भी stable update ही आ रही है android 12 की। और ए सिक्सटीन पे भी डिवाइस चाहिए। android 8 के अगर आप यूज़र हैं, android 11 पे चल रहे हैं तो आपको ए सिक्सटीन पे होना होगा, तब जाके ये स्टेबल वाली अपडेट आपको मिलेगी। सी जीरो थ्री वर्जन ही आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे जो कि एक बहुत बड़ा होगा, लगभग चार से साढ़े चार जी बी के आसपास। और जो लोग ऑलरेडी android 12 के अर्ली एक्सेस ले चुके हैं उनको इसी वर्जन की एक छोटी सी अपडेट मिलेगी जो कि बग फिक्स की होगी। तो तीनों फ़ोन्स में से किसी भी फ़ोन के यूज़र है ना तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको अपडेट मिली है कि नहीं, और अगर अपडेट मिली है तो परफॉर्मेंस अभी डिवाइस का कैसा है ज़रूर बताइएगा। ये थे realme के तीन फाइव जी फ़ोन्स को मिलने वाले android 12 के और साथ ही साथ सिक्योरिटी पैच के अपडेट्स की डिटेल्स। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.